नमस्ते friends, Mrs homemakerwithnewideas में आपका स्वागत है। हम तोरई या नेनुआ लेंगे और उसे छील लेंगे। छीलने के बाद इसे वीडियो में दिखाए अनुसार छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे और उसके बाद धो लेंगे। अब गैस ऑन करके हम कुकर चढ़ा देंगे और उसमें तेल और साथ ही साथ अगर आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं या केवल घी में भी बना सकते हैं। फ्लेम को लो करने के बाद इसमें आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच काला सरसों के साथ हींग डाल देंगे। जब ये चटक जाए तब इसमें हम कटी हुई तोरई डाल देंगे। इस समय फ्लेम को अभी हम लो ही रखेंगे फ्रेंड्स। अब इसमें लगभग 100 ग्राम हमने मूंग दाल डाला है। ये एक घंटे के लिए भिगोई मूंग दाल है। अब इसे पानी से निकाल कर डाल देंगे। अब इसमें दो कटे हुए मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे। अब इसमें कुछ सूखे मसाले पाउडर डालेंगे। तो फ्रेंड्स, घर का एक छोटा वाला रेगुलर चम्मच लिया है, इसी से हमने नापा है। आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच अच्छे रंग के लिए हमने काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है, ये ऑप्शनल है, और एक चौथाई चम्मच हमने गरम मसाला पाउडर डाला है। मसाला थोड़ा कम ज़्यादा आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। सारे मसालों को कुकर में डालने के बाद फ्लेम को हाई कर देंगे और एक दो मिनट तक इसे हम अच्छी तरह मिक्स करेंगे और चलाएंगे। मसाले को हमें भूनना नहीं है, बस एक दो मिनट तक इसे हाई फ्लेम पर ही मिक्स करना है। जब ये अच्छी तरह मिक्स हो जाए तब इसमें हम ग्रेवी के अनुसार पानी डालेंगे। रखे तोरई या नेनुआ अपना पानी छोड़ता है फ्रेंड्स, तो मैं इस सब्जी को लटपट रखूँगी, तो इसीलिए मैं आधा कटोरी पानी डाल रही हूँ। अगर आप थोड़ा पतला ग्रेवी पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दीजिए। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और कुकर का ढक्कन लगा देंगे। एक बार ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स, झटपट ये सब्ज़ी तैयार होती है और खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। फुल फ्लेम पे एक सीटी होने के बाद दो से तीन सीटी हम मीडियम फ्लेम में लगा लेंगे। उसके बाद गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। कुकर का प्रेशर जब निकल जाए तब हम ढक्कन को खोल लेंगे। सब्जी को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और बहुत सारा धनिया पत्ता डाल देंगे और फिर से मिक्स कर लेंगे। झटपट बनने वाली इस सब्जी को एक बार ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स। आप इसे बाजरे की रोटी या फिर कोई भी अनाज वाली रोटी के साथ खा ही सकते हैं, साथ ही साथ पूरी और पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं। कुकर में झटपट बनने वाली तोरई-मूंग दाल की इस सब्जी को एक बार ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स। बिना लहसुन प्याज की है तो आप कभी भी इसे पर्व त्योहारों के समय भी बना सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट है, एक बार ज़रूर ट्राई करिए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए तथा प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।